हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। आज मैं आपके लिए gulab jal banane ka tarika लेके आई हूँ, वो भी हम घर पे बनाएँगे। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने गुलाब ले लिए हैं, आप देख सकते हैं। आप वही गुलाब यूज़ करें जिसमें खुशबू हो और उसके हम रोज़ पेटल्स निकाल लेंगे। और जो ग्रीन वाले पार्ट्स होते हैं हमें उसे यूज़ नहीं करना है, उसे साइड कर देंगे। इसी तरीके से हम सारे गुलाब के सारी पेटल्स निकाल लेंगे। और आप देख सकते हैं कि मैंने सबके निकाल लिए हैं। अब हम इसे पानी से बहुत ही अच्छे से क्लीन कर लेंगे। यहाँ मैं एक बड़े बर्तन को मैंने गैस पे डाला है। अब एक स्टैंड लगाएँगे और इसमें एक बाउल डाल देंगे। स्टैंड वही लगाए जिससे बाउल हमारा हिले ना। और अब रोज पेटल्स को हम इसके चारों तरफ प्लेस कर देंगे। अच्छे से फैला करके हमें इसे डालना है। अभी मैंने गैस को ऑन बिल्कुल नहीं किया है। आप देख सकते हैं मैंने सारे रोज पेटल्स को इसके अंदर डाल दिया है। अब हम एक गिलास पानी लेंगे और इसके चारों तरफ फैला करके डाल देंगे। अब देख सकते हैं मैंने डाल दिया है। अब हम इसे ढकने के लिए मैंने एक ग्लास का ढक्कन लिया है। आप उसके जो होल होता है उसे मैंने आटे से बंद कर दिया है ताकि स्टीम बाहर ना आए। और इसे हम आप देख सकते हैं उल्टा करके प्लेस करना है ताकि स्टीम बने तो डायरेक्ट हमारा बाउल में जाए। और यहाँ पे हम लो टू मीडियम हीट पे 15 मिनट इसे ऑन कर देंगे गैस को। और आप देख सकते हैं थोड़ा स्टीम हमारा बनने लगा है। गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम रखें। और अब इसके ऊपर हम आइस क्यूब्स डाल देंगे 7 से 8 और डाल दें। और अब इसे हम 15 मिनट ऐसे ही छोड़ देंगे। आप देखेंगे कि हमारा आइस धीरे-धीरे मेल्ट हो जाएगा। देख सकते हैं हमारा आइस मेल्ट हो चुका है। तो इसमें हम और थोड़ा आइस 4 से 5 डाल देंगे। और अब 15 मिनट हो गया है, मैंने गैस को बंद कर दिया है। अब हम इसे इसी, इसी तरीके से 5 मिनट के लिए छोड़ देंगे। 5 मिनट के बाद अब हम इसे ओपन करेंगे। आप देख सकते हैं कि 5 मिनट हो चुका है। अब हम इसे ओपन करेंगे, उसका ऊपर वाला ढक्कन हम निकाल देंगे। और ये देख सकते हैं हमारा gulab jal तैयार हो गया है। उम्मीद करती हूँ कि ये आपको बनाने का तरीका आसान लगा होगा। आप इसे जैसे जैसे ये ठंडा होगा इसमें खुशबू आने लगेगी। आप इसे खाने में भी यूज कर सकते हैं और आप इसे फेस पर भी लगा सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक करें, हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन तो जरूर टैप करें। धन्यवाद।